तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल की एक ऐप की अपडेट के बारे में, जो कि आपको samsung galaxy के अंदर एक सेटिंग के रूप में मिलती है। आप उसको samsung galaxy क्या करता है, हर एक सेटिंग के अलग अलग ऐप को डिवाइड कर रखा है और सब में अलग अलग अपडेट देता है। तो ये ऐप का नाम है samsung account app, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अकाउंट मतलब आप समझ सकते हैं कि अपने अकाउंट से रिलेटेड अगर आप samsung account यूज करते ही हैं, डेफिनेटली हर बंदा जो भी samsung मोबाइल चला रहा होगा samsung account तो जरूर क्रिएट किया होगा, तो उससे रिलेटेड ये फीचर है, ये अपडेट है। इस अपडेट में क्या नए चेंजेस किए गए और ये ऐप क्या काम करती है, सारी डिटेल आपको आगे मिलने वाली है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। चल तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung account app के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए जाना है आपको अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाएंगे तो आपको वहां पर देखेंगे सबसे ऊपर ही samsung account का एक नया अपडेट यहाँ पर आपको अवेलेबल मिल रहा होगा। अब बात करें इस अपडेट को कब रोल आउट किया गया, इस अपडेट को रोल आउट किया गया तेईस जुलाई दो हजार चौबीस को, जिसका अपडेट साइज है forty eight point sixty one M B का, जिसका वर्जन नंबर है fifteen point zero zero point one point one. तो ये अपडेट मतलब कल के दिन रोल आउट किया गया है। अब यहाँ पर बात करें क्या नए चेंजेस किए गए, वैसे तो यहाँ पर कोई नया चेंजेस नहीं किया गया, कोई भी नया चेंजेस यहाँ पर उन्होंने मेंशन नहीं किया है। बट जब भी कोई अपडेट आता है, अपडेट के साथ कुछ उसकी एक्यूरेसी को इंप्रूव किया जाता है, कुछ बग्स फिक्स किए जाते हैं, कुछ एनहांस फीचर को एड ऑन किया जाता है और कुछ सिक्योरिटी को भी इंप्रूव किया जाता है। आप देख सकते हैं samsung account करता गया, जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे थोड़ा सा ब्रीफली samsung account से आप क्या क्या कर सकते हैं। Enjoy the Samsung exclusive features. आप find my app, find my mobile use करेंगे तो samsung account लगता है, सैमसंग पे यूज करेंगे तो samsung account लगता है, सैमसंग हेल्थ यूज करेंगे तो Galaxy store, Samsung thing, Samsung pass, हर जगह आपको samsung account की जरूरत पड़ती है, तो samsung account ये काम करता है। <clears throat> तो आप यहाँ पर इस, इसके थ्रू साइन अप भी कर सकते हैं और साइन इन भी कर सकते हैं। आप साइन इन कर लेंगे तो इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिलने वाले हैं कि आप इसमें क्या-क्या कर सकते हैं, लाइक फाइंड योर मोबाइल को log in, find your mobile का यूज कर सकते हैं, अपनी कुछ प्लेसेस को एड ऑन कर सकते हैं, कुछ नंबर को एड ऑन कर सकते हैं और कुछ इमरजेंसी कॉन्टैक्ट वॉन्टैक्ट भी यहाँ पर आप एड ऑन कर पाएंगे। तो ये फाइनली हो चुका है अपडेट। अपडेट करने के बाद आपको उसको ऑन, इसको यूज करने के लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के सबसे ऊपर ही आपको मिल जाएगा samsung account, जैसा कि यहाँ पर दिख रहा है SA TECH, आपको उसमें चले जाना है। उस पर जाते ही ये वहां पर लॉगिन आपका ऑलरेडी होगा तो आपको वहां दिखाई देगा। अगर फर्स्ट टाइम करेंगे तो आपको लॉगिन करने के लिए बोल देगा या फिर क्रिएट अकाउंट करके बोल देगा। तो यहाँ पर जैसा कि लिखा है कि कुछ नया अपडेट यहाँ पर कुछ की गई है, तो उसके रिलेटेड कुछ पॉलिसी को अपडेट किया, कुछ टर्म एंड पॉलिसी यहाँ पर यूज नया किए गए, तो आपको उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो आगे जाएगा, नहीं तो वो एरर दे देगा। उसके नीचे वाला ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो उसको कुछ एडवर्टाइजमेंट के रिलेटेड आपके कुछ डाटा को कलेक्ट करेगा, अगर आप चाहते हैं वो कलेक्ट कर ले, अगर नहीं चाहते तो आप उसको हटा भी सकते हैं।
और आप उसको यहाँ से हटा भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, तो भी वो आपका आगे गो हो जाएगा। आपको यहाँ पर एग्री पे क्लिक कर देना है। एग्री पे क्लिक करते ही वो आपका अपडेट हो गया और आपका मोबाइल यहाँ पर तो इस samsung अकाउंट आपका लॉगिन हो चुका है। सबसे ऊपर आपको आपकी प्रोफाइल पिक दिखेगी, फिर आपका नेम एंड then आपकी मेल आईडी दिख रही होगी। प्रोफाइल इन्फो में जाएंगे तो आपकी पूरी प्रोफाइल की डिटेल आ जाएगी, कैसा क्या आपकी date of birth, phone number, nickname, जो भी आपने डाल रखा हो सब यहाँ पर आप देख पाएंगे। उसके अलावा आपका samsung अकाउंट किस किस डिवाइस पे लॉगिन है वो आपको दिख जाएगा और कब से लॉगिन है वो चीज़ आपको यहाँ पर बता देगा। उसके अलावा आपके प्लेसेस, मतलब आपके घर का एड्रेस या फिर जो आपका वर्क का एड्रेस है वो ऑटोमेटिक कैप्चर कर लेता है, तो वो आपका कहाँ पर है। पेड पेमेंट मेथड अगर आपने कोई एड ऑन कर रखा है तो वो आपको वहाँ दिखा देगा, ठीक है। उसके बाद सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में जाएंगे तो आपका पासवर्ड बिल्कुल सही डला हुआ है, आपकी रिसेंट अकाउंट एक्टिविटी अच्छी है, टू टू स्टेप आपने वेरिफिकेशन डाल रखा है। ये अगर आपके ग्रीन नहीं आ रहे तो आपको ये वापस उसको रेक्टिफिकेशन करने होंगे। अगर ग्रीन आ रहे हैं तो ठीक है, अगर ग्रीन नहीं आ रहे तो आपको इनको सबको अपडेट करना होगा। या सबको जैसे पासवर्ड में आ रहा है तो पासवर्ड चेंज कर लो, रिसेंट एक्टिविटी में आ रहा है तो वो चेक कर लो, टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन नहीं है तो उसको ऑन कर लेना। उसके अलावा नीचे आएगा अकाउंट रिकवरी मेथड, तो यहाँ पर अपना एक रिकवरी मेथड को भी ऐड करना है कि कल को अगर आपका मोबाइल, आपका अकाउंट लॉगिन ना हो, <clears throat> कल को अगर आपका अकाउंट लॉगिन ना हो तो आप अपने पासवर्ड को रीसेट कर सकें, तो वो भी आपका होना चाहिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर फोन नंबर डाल के रखा हुआ है। उसके अलावा आपको मिलेगा प्राइवेसी नोटिस, जो भी कोई इससे रिलेटेड प्राइवेसी नोटिस होंगे वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, प्राइवेसी नोटिस या टर्म एंड कंडीशंस। उसके अलावा samsung की प्राइवेसी वेबसाइट मिल जाएगी जिसमें आपकी पूरी टर्म एंड कंडीशन लिखी होगी कि क्या क्या होता है, क्या आप इसमें कर सकते हैं, क्या क्या डेटा को वो कलेक्ट करता है, सारी चीज़ें। उसके अलावा कस्टमाइजेशन सर्विस मिलेगी आपको, जो कि कस्टमाइज करती है आपके samsung galaxy को एज अ प्रेजेंटेशन, या क्या बोल सकते हैं, ये एज अ कलेक्ट करती है आपके डेटा को, कस्टमाइज करती है ताकि अपने आपके मोबाइल को कस्टमाइज कर सके। इसके लिए भी मैंने वीडियो बना के इसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, जाके जरूर देखिएगा। और कुछ न्यूज़ एंड ऑफर्स, अगर आपको स्पेशल ऑफर चाहिए तो उसको क्लिक कर दो, नहीं तो आप उसको भी डिनाई कर सकते हैं। इंप्रूव पर्सनल एडवर्टाइजमेंट जो कि मैंने लास्ट में डिनाई कर दिया था वो आपको यहाँ पर दिया। उसके नीचे आएंगे आपको ऑप्शन मिलेगा samsung क्लाउड। अगर आपने samsung क्लाउड यूज करते हैं तो samsung अकाउंट के थ्रू ही samsung क्लाउड चलता है, तो उसका डेटा भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। samsung पास भी आपका इसी के थ्रू काम करता है, तो उसका डेटा आपको मिल जाएगा यहाँ पर। उसके अलावा Samsung find, Samsung app and service, link account, ये सब सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो सब डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। यहाँ थ्री डॉट्स पर जाएंगे, या थ्री डॉट्स पे जाएंगे तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं मेनली। और ये सारा जो वर्क है ना Samsung अकाउंट का, ये नॉक्स पे चलता है। नॉक्स मतलब कि बहुत शानदार सिक्योरिटी होती है, उसके थ्रू ये वर्क करेगा आपके मोबाइल में। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी नई अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much. दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो मैं डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे मिले और हो सके तो इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। Thank you so much.